नमस्कार दोस्तों, तो दोस्तों कैसे हैं आप लोग। तो आज जो है दोस्तों हम लोग बात करेंगे ज्योग्राफी के क्वेश्चन के ऊपर, ओके। और इसमें जो है टोटल 40 MCQ question लिए हैं और आपको जो है इसी तरह जीके जीएस के सब्जेक्ट वाइज टॉपिक वाइज आपको जो है कंटिन्यू वीडियो मिलता रहेगा और जो है current affairs से भी वीडियो आपको जो है कंटिन्यू मिलता रहेगा, ओके। और यदि कोई ऐसा एग्जाम आए जो किसी जो टॉपिक पे बताना हो तो बताएंगे। आपका भी जो है NVS के एग्जाम में हिंदी से और जो है कंप्यूटर से क्वेश्चन हम मतलब जो है जितना अच्छा से अच्छा था क्वेश्चन आपको जो है बताए, ओके। हिंदी में तो अधिकतर भाइयों का मतलब जो है हेल्प हुआ, लेकिन जहाँ तक कंप्यूटर का बात है तो कंप्यूटर अब है कि जो बेसिक क्वेश्चन जो है होते हैं आपको जो एग्जाम में आते हैं, ओके, तो उससे जितना आपका कोई बुक जो है मतलब उठा लीजिए जो कंप्यूटर के आते हैं बुक, ओके, आपको उसमें सिर्फ बेसिक जो है नॉलेज के क्वेश्चन मिलेंगे, मतलब जो आपको जो है एग्जाम में आते रहते हैं। लेकिन अब इसमें है कि कंप्यूटर में आपको जो है ऑपरेशन से डाल दिया क्या कि मतलब जैसे आप कंप्यूटर पे काम करते हैं, मतलब सिर्फ जो है कंप्यूटर का आप पढ़े नहीं हैं क्वेश्चन। अब इसमें जो है ऑपरेशन से डाल दिया कि आपको जो है कंप्यूटर पे काम ये करने का जो है मतलब नॉलेज है कि नहीं, आपको, आपको जो है मतलब काम करने आता है कि नहीं, है ना। तो अब इसमें, अब इसमें कोई भी टीचर रहे आपको जो है यूट्यूब पे कहाँ कौन टीचर इस टाइप से आपको बता दिया कि जो है ऑपरेशनल, हाँ कोई जो है आती मतलब ऑपरेशनल आपको जब आप जो है मतलब ए डी सी ए के करेंगे कोर्स, जो है कोई जो है डिप्लोमा का करेंगे या फिर जो है कंप्यूटर का कोई कोर्स करेंगे, तब आपको ऑल टू ऑल जो है ऑपरेशन से संबंधित क्वेश्चन आपको बताए जाते हैं और फिर आपको जो, जो है कंप्यूटर पे काम जो है करवाया जाता है, ऐसा ऐसा होता है, ओके। तो इसमें जो है डिफरेंस है। अब आप ये जो है कुछ भाई बोलते हैं कि वीडियो पे मतलब फालतू टाइम ये कर रहे हो, बर्बाद कर रहे हो, तो दोस्तों आपका टाइम बहुत ही इंपॉर्टेंट है, वैल्यू आपका टाइम का एक जो है वैल्यू है, है ना, आपका जो है टाइम जो है वैल्यूएबल है। इसको टाइम को आप मतलब जो है इंपॉर्टेंस समझें और अपना जो है टाइम बर्बाद जो है मतलब ना करें। आपको जहाँ से फ़ायदा हो, आपको जो है यदि कोई बुक आप पढ़े उससे मतलब नहीं आया तो उस जो है बुक को फाड़ कर फेंक दें, क्या है ना। तो इसका तो यही है ना कि आप कोई बुक पढ़े और उससे जो है क्वेश्चन नहीं आया तो उसको फाड़ के फेंक दें आप बुक को, तो ये आपकी मर्जी है। और आप जब मतलब एक जो है एग्ज़ाम आपका थोड़ा मतलब कुछ नहीं पकड़ में आया जो है ये मतलब जैसे कि गड़बड़ा गया, तो बस इतना कि बा मतलब जो वीडियो देखे इससे आ, आ, आ जाता तो अच्छा था। अरे भाई अभी जो है मतलब एम टी एस का है, आगे भी एग्जाम है, पकड़ाएगा ही, यदि बेसिक कंप्यूटर से आएगा तो पकड़ाएगा ही, ओके। हिंदी पे मैंने इतना जो है मेहनत करके आपको दिया वीडियो, तो हिंदी से तो हेल्प जो है हुआ है। कंप्यूटर पे मैंने ऑल टू ऑल मतलब जितना ज़्यादा से ज़्यादा हुआ मैं आपको जो है दिया। अब कंप्यूटर से आपको बेसिक जो है नॉलेज से क्वेश्चन दिया ही नहीं, आपका सिलेबस में लिखा था कंप्यूटर का जो है नॉलेज से आएगा, ठीक है ना। अब आपका जो है मतलब ऑपरेशन से डाल दिया, तब इसमें जो है किसकी क्या गलती है, हाँ। तो अब आप इसमें जो है ज़्यादा जो उतावला होते हैं ये वो, अरे भाई हमको बोलने से फ़ायदा क्या है। आप जो बुक कोई पढ़े होंगे, ये आप जो है मान लीजिए कि ये जो है मेरे चैनल को आप जो है वन मंथ से जो है ये बीस दिन से आप जो है फॉलो कर रहे होंगे, लेकिन कोई बुक है कुछ भी है उसको भी आप तो हमेशा पढ़ते होंगे ना, तो उसको भी फाड़ के फेंक दें आप।
तो जो दोस्तों ऐसे नहीं होता है ना तैयारी, ठीक है। आप जो है तैयारी करते हैं, किसी भी एग्जाम में आपको आता है, किसी एग्जाम आपको मतलब जो है क्वेश्चन नहीं पकड़ाता। जैसे ये जो है मतलब जो है इंटरव्यू का क्या है, आप जो है कहीं से इंटरव्यू का तैयारी करके गए कि इस टाइप का, इस टाइप का ऐसे ऐसे आता है, हाँ, और आप जो इंटरव्यू में गए और जो है मतलब जो इंटरव्यूअर जो है वो मतलब जो है अपना बाप का नाम जो है पूछना तो स्टार्ट कर दिया, तो क्या करिएगा आप कि जो जो है मेरे बाप का नाम क्या है बताओ। अब आप जो इंटरव्यूअर के बाप का नाम मतलब जो है कहाँ से पढ़ के गए होंगे आप, तो जो है यही होता है। ओके, आप यदि तैयारी करते हैं तो थोड़ा जो है पेशेंस रखिए। ओके, किस टाइप का क्वेश्चन आता है वो तो समझ में आपको जो मतलब आया ना, और, और जो है हम आपको फार्मूला से, ऑपरेशन से, ऑल टू ऑल जो डालते बताते, तो फिर जो है आप, आप ही कमेंट करते कि अरे यार क्या पढ़ा रहे हो ये सब, ये सब जो आता है कभी, है ना। तो ऐसा नहीं है जो दोस्तों, अच्छा से करें, तैयारी करें। ओके, आपका जो है कंटिन्यू मेहनत जो रहेगा तो आपको जो है एग्जाम में हेल्प होगा ही। ओके, तो जो है दोस्तों जो पेशेंस वाले आदमी है और इसमें जो है कंपटीशन में आपको पेशेंस रख के काम करना होगा। यदि आप में पेशेंस जो है नहीं है तो जो है ये तो कंपटीशन का एग्जाम है, आ, आपको आगे जो है बहुत अभी जो दुनिया आपको जो है देखना है। ओके, आप जब जॉब में आएंगे तो आपको पेशेंस से काम करना होगा, है ना। तो पेशेंस रखिए, जो है इतना जो है उतावला होने से नहीं कुछ होगा, पेशेंस रखिए। और आपको हम जो है ये रिक्वेस्ट करेंगे, आपको जो है यदि मेरे वीडियो से या फिर किसी के भी वीडियो से आपको जो लगता है कि आपका जो है टाइम ख़राब हो रहा है, अपना टाइम ख़राब आप जो है मतलब ना करें। आपसे आपके पापा जो है माँ को मतलब जो उम्मीद है, आपके फैमिली में भी जो भी होंगे आपसे जो है मतलब उम्मीद लगा के बैठे हैं, तो वो जो है उम्मीद पे आप खड़ा उतरिए और अपना टाइम कहीं बर्बाद आप जो है नहीं कीजिए। ओके, आपसे हम एक मतलब हमको भाई समझिए या कुछ भी, आपसे जो है रिक्वेस्ट करते हैं कि अपना टाइम बर्बाद ना करें, अपना टाइम का उपयोग करें। ओके, हाँ, टाइम का एक एक जो है मिनट कुछ फालतू चीज़ जो है देखने में ना दे। ओके, हाँ, अपना टाइम का एक एक सेकेंड को आप वैल्यू दें। ओके, चलिए, तो जो है दोस्तों ये थोड़ा था कि कल के मतलब थोड़ा कुछ कुछ और सब अधिकतर भाइयों का दोस्तों का है, ठीक है, लेकिन कुछ कुछ भाई जो है वो जो होते हैं ना मतलब कुछ चलो उनको क्या कहा जाए, लेकिन आपके वीडियो से आया क्या, वीडियो बनाना छोड़ दो, मतलब इस टाइप के होते हैं ना जो है यो यो, तो अरे यार थोड़ा पेशेंस रखो, समझने का कोशिश करो। इसका अर्थ हुआ कि जितना भी बुक तुम्हारे पास होगा सबको फाड़ के फेंक दो। ओके, और आज से कहो कि तैयारी बंद, मतलब मेरा ये जो है NVS ही अंतिम था और आज से मेरा तैयारी बंद, खत्म। ओके, चलो, तो इसका तो कोई आपके लिए जो NVS ही अंतिम था, तो भाई अब तो कहा नहीं जा सकता है कुछ। आपको कोई भी रहे, टीचर रहे, कोई भी अपना एक जो है अनुभव से बताता है, करता है। अब आपको जो है लगा ना कि इस टाइप का आता है, तो यदि जो इस टाइप का बताएंगे तो आपको थोड़ा जो है लगेगा कि हाँ भाई चलो इसको भी पढ़ना चाहिए आपको, फिर जो है कोई बुक से या फिर आप जो है आप मतलब जो है इंटरेस्ट आएगा आपको। ओके, हाँ, तो जो है दोस्तों हम लोग आज ये ज्योग्राफी के क्वेश्चन के ऊपर चर्चा करें और इसमें आपको टोटल फोर्टी जो है MCQ दिए हैं। और जो भाई बहन जो है दोस्त चाहते हैं कि continue GK GS current affairs का तैयारी करें, जो है ये सब दस दिन में बीस दिन में GK GS current affairs का तैयारी जो है दोस्तों नहीं होता है। ओके, इसमें आप थोड़ा सा आपको जो है टाइम देना होगा। GK GS current affairs मतलब थोड़ा सीमित नहीं है, अनंत है, ये अथाह है। ओके, इसके मतलब जो है अथाह में के लिए थोड़ा सा थाह आपको करना होगा। ओके, मतलब इतना ज़्यादा अत्यंत है, थोड़ा भी तो छः महीना एक सात साल भी यदि आप पहले से, अ, पढ़ रहे हैं, दो साल से चार साल से तैयारी में तो लगे होंगे ना। जब चार साल से तैयारी में आप जो है लगे हुए हैं तो आपको तब जो है जीके से, जीएस से, करंट अफेयर से क्वेश्चन जो नहीं पकड़ाया, तो आप जो है ये दस दिन का जो है वीडियो ये देख के आप चाहते हैं कि इससे जो नहीं आया तो बस ख़त्म, इसको चलो जो है गाली दो। आपको यदि जो है लगता है कि गाली देने से आपका मन भरता है तो दो, है ना। तो ऐसा यार गजब है। चलो तो दोस्तों पहला क्या है कि कुल क्षेत्रफल के संदर्भ में विश्व के सबसे बड़े देशों में भारत का मतलब भारत जो है किस स्थान पर है क्षेत्रफल में, तो आपका ऑप्शन है सात, छः, पाँच, चार। तो दोस्तों इसका सही आंसर क्या होगा? भारत का स्थान सतवां। ओके, चलिए अगला देखें, क्षेत्रफल में सतवां स्थान है। नंबर दो क्या है कि पूर्वी तटीय मैदान का एक अन्य नाम है, क्या नाम है? आपका ऑप्शन है कोंकण तटीय मैदान, जो है गुजरात मैदान, कोरोमंडल तटीय मैदान और अंतिम ऑप्शन है मालाबार तटीय मैदान। तो दोस्तों इसका सही आंसर क्या होगा? पूर्वी तटीय मैदान का एक और नाम कोरोमंडल तटीय मैदान। ओके, चलिए अगला देखें, तीसरा नंबर क्या है कि भारत के ये स्थलाकृतिक मानचित्र निम्न में से कौन सा संगठन बनाता है? तो आपका ऑप्शन है भारतीय भौगोलिक सर्वेक्षण, भारतीय सर्वेक्षण, भारतीय भूवैज्ञानिक सर्वेक्षण, भारतीय पुरातात्विक सर्वेक्षण। तो दोस्तों इसका सही आंसर होगा भारतीय सर्वेक्षण। ओके, चलिए अगला देखें, ये चौथा क्या है कि भारतीय मानक समय किस रेखांश पर अपनाया जाता है? ओके, तो आपका ऑप्शन है तो पचहत्तर पॉइंट पाँच ये डिग्री होगा सब में डिग्री जो है ईस्ट रेखांश, eighty two point five degree east रेखांश जो है ninety point five degree east रेखांश और अंतिम है जीरो डिग्री रेखांश। बताइए तो भारतीय मानक समय किस जो है रेखांश पर अपनाया जाता है? तो दोस्तों इसका सही आंसर होगा साढ़े बिरासी डिग्री ईस्ट पूर्वी, है ना। चलिए आगे देखें, ये पचपन नंबर क्या है कि निम्नलिखित में से किसको सूर्य की ऊर्ध्वाधर किरणें कभी नहीं मिलेगी वर्टिकल? तो आपका ऑप्शन है मुंबई, चेन्नई, तिरुवनंतपुरम, श्रीनगर। तो दोस्तों इसका सही आंसर क्या होगा? श्रीनगर। ओके, चलिए अगला देखें, निम्नलिखित में से कौन सा शहर कस्बा है जो सबसे अधिक उत्तरी अक्षांश पर स्थित है? निम्नलिखित में से जो वह, वह होगा, जो वह शहर कस्बा कौन सा है जो सबसे अधिक उत्तरी अक्षांश पर स्थित है? आपका ऑप्शन है पटना, इलाहाबाद, पंचमढ़ी, अहमदाबाद। तो दोस्तों तो इसका सही आंसर होगा पटना। ओके, चलिए अगला देखें, पटना जो है इनमें से सबसे अधिक उत्तरी अक्षांश पर स्थित है। ओके, चलिए आगे है सातवां नंबर कि भारत के दक्षिण छोर का नाम क्या है? साउथर्न टिप का नाम क्या है? आपका ऑप्शन है कन्याकुमारी अंतर्द्वीप, ओके, और बी नंबर है कैलिमियर पॉइंट, सी नंबर है जो है निकोबार द्वीप में स्थित इंदिरा पॉइंट, और अंतिम ऑप्शन है त्रिवेंद्रम में स्थित कोलम। तो दोस्तों इसका सही आंसर होगा ऑप्शन सी जो है निकोबार द्वीप में स्थित इंदिरा पॉइंट। ओके, भारत का दक्षिण छोर। चलिए आठवां क्या है कि भारत का क्षेत्रफल पाकिस्तान से लगभग जो डैश गुना है, गुना बड़ा है, कितना? तीन, चार, छः, नौ, बताइए कितना गुना बड़ा है? तो दोस्तों इसका आंसर होगा चार गुना बड़ा है। ओके, चलिए आगे देखें नौवां, निम्नलिखित में से किस देश के साथ भारत की अंतर्राष्ट्रीय सीमा नहीं लगती है? आपका ऑप्शन है पाकिस्तान, बांग्लादेश, भूटान, श्रीलंका। तो दोस्तों इसका सही आंसर क्या होगा? ऑप्शन डी श्रीलंका। जो है इसके साथ अंतर्राष्ट्रीय सीमा जो है नहीं लगती है, इसके साथ समुद्री जो है लगता है, ठीक है ना। हाँ, ये समुद्र से भारत और श्रीलंका के बीच क्या है? समुद्र है। ओके, हम्म। चलिए ये पड़ोसी जो है देशों में आएगा लेकिन अंतर्राष्ट्रीय सीमा नहीं लगता है। दसवां नंबर क्या है? निम्नलिखित में से कौन से देश पाक स्ट्रेट से जुड़े हुए हैं? इसमें आपको जो है कभी कोई लिखेगा पाक स्ट्रेट, कभी कभी पाल्क स्ट्रेट भी लिखता है, ठीक है ना। पाक स्ट्रेट से जुड़े हुए हैं। आपका ऑप्शन है भारत एवं श्रीलंका, उत्तरी कोरिया एवं दक्षिणी कोरिया, पाकिस्तान एवं चीन, ब्रिटेन एवं फ्रांस। तो दोस्तों इसका सही आंसर होगा भारत एवं श्रीलंका पाक स्ट्रेट से जुड़े हुए हैं। ओके, हम्म। चलिए अगला देखें ग्यारह नंबर, पाक जल संधि किन दो देशों के बीच है? भारत और पाकिस्तान, भारत और सॉरी बी नंबर है पाकिस्तान और श्रीलंका, सी है भारत और श्रीलंका, और डी है पाकिस्तान और ईरान। तो दोस्तों इसका सही आंसर होगा ऑप्शन सी भारत और श्रीलंका। ओके, इसको पाक जल संधि इसलिए कहा जाता है कि जो अंग्रेज था, ये ये मतलब अंग्रेज के टाइम में बना हुआ है, अंग्रेज जो अफसर था वो ये पाक ने निर्धारित किया था। ओके, इस एक जो थी अंग्रेज अफसर का नाम पाक था। ओके, अंग्रेज अफसर जो था उसका नाम है क्या था? पाक, इसीलिए इसको पाक जल संधि कहा जाता है। ओके, पाक या फिर ये करके लिखता है पाल्क करके। ओके, हाँ, तो ये नहीं समझिएगा कि पाक मतलब पाकिस्तान है, वो जो ये जो है जल संधि जो निर्धारित किया था मतलब अंग्रेज अफसर, उसी का नाम पाक था। ओके, हाँ, चलिए आगे देखें बारह नंबर, निम्नलिखित में से कौन सा भारत में सबसे बड़ा नदी द्वीप है? आपका ऑप्शन है माजुली, गुंडू, द्वीप द्वीप, दीवर द्वीप। बताइए दोस्तों सही आंसर इसका। तो दोस्तों इसका सही आंसर होगा ऑप्शन ए, कौन जो है माजुली नदी द्वीप जो सबसे बड़ा नदी द्वीप है। ओके, कहाँ है? असम में। चलिए अगला देखें, तेरह नंबर जो है डैश दुनिया में सबसे बड़ा नदी द्वीप है। तो आपका ऑप्शन है उमानदा, माजुली, बाहवनी, म्यू नरो। तो दोस्तों इसका सही आंसर होगा माजुली। ओके, ये माजुली जो है वो जो है ये दुनिया का सबसे बड़ा नदी द्वीप है, जो कि कहाँ है? असम में स्थित है। ओके, चलिए, और जो है ये नदी का नाम ब्रह्मपुत्र है ना। चलिए, ये चौदह नंबर क्या है कि भारत अपनी अंतर्राष्ट्रीय सीमा सबसे कम किस देश से साझा करता है? तो आपका ऑप्शन है ए पाकिस्तान, चीन, अफगानिस्तान, नेपाल। सबसे छोटा अंतर्राष्ट्रीय सीमा किसके साथ लगता है? बताइए दोस्तों। ऑप्शन सी अफगानिस्तान के साथ। ओके, चलिए अगला देखें, पंद्रह नंबर क्या है दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन सा पोताश्रय प्राकृतिक पोताश्रय नहीं है? तो आपका ऑप्शन है चेन्नई, मुंबई, कोचीन, पारादीप। तो दोस्तों इसका सही आंसर होगा चेन्नई। ये आपका क्या है? कृत्रिम है, प्राकृतिक नहीं है चेन्नई पोताश्रय। चलिए, ये आपका क्या है सोलह नंबर, इस देश के साथ भारत की सबसे लंबी अंतर्राष्ट्रीय सीमा है। किसके साथ? आपका ऑप्शन है भूटान, नेपाल, बांग्लादेश, पाकिस्तान। किसके साथ सबसे लंबी सीमा साझा करता है भारत? बांग्लादेश के साथ। ओके, चलिए अगला देखें, उत्तर पश्चिम में भारत भूमि की सीमाएं इस देश के साथ लगी हुई है। आपका ऑप्शन है श्रीलंका, जो म्यांमार, बांग्लादेश, पाकिस्तान। तो दोस्तों इसका सही आंसर होगा उत्तर पश्चिम में भारत की भूमि पाकिस्तान से लगी हुई है। ओके, चलिए अगला देखें, अठारह नंबर। अठारह नंबर क्या है कि भारत का सबसे बड़ा ये संघ राज्य क्षेत्र कौन सा है? चंडीगढ़, लद्दाख, अंडमान और जो है निकोबार द्वीप समूह। अंतिम ऑप्शन है जम्मू कश्मीर। अभी ये सब का सब जम्मू कश्मीर लद्दाख सब हो गया है क्या? संघ राज्य क्षेत्र हो गया है ना, केंद्र शासित प्रदेश। तो बताइए इसमें सही आंसर क्या होगा? तो दोस्तों इसका सही आंसर होगा ऑप्शन बी लद्दाख। ओके, हाँ, पहले जो था वो आपका अंडमान जो निकोबार था सबसे बड़ा था, और अभी आपको जो लद्दाख हो गया है। ओके, जब से जम्मू कश्मीर और जो है लद्दाख दो केंद्र शासित प्रदेश बना है, अब जो है सबसे बड़ा केंद्र शासित प्रदेश आपका हो गया है लद्दाख। ओके, चलिए उन्नीस नंबर क्या है कि राज्यों के किस समूह के साथ नागालैंड की साझा सीमाएं हैं? मतलब जो है नागा जो लैंड मतलब राज्य है, इसका सीमा किस किस के साथ है, आप लोग बताइए इस समूह में। अरुणाचल प्रदेश, असम, मेघालय जो है अगला ग्रुप है अरुणाचल प्रदेश, असम, मणिपुर, अगला है असम, मेघालय और मणिपुर, और अंतिम है अरुणाचल प्रदेश, असम और मिजोरम। ओके, हाँ, तो आप लोग बताइए सही आंसर क्या होगा। तो दोस्तों इसका सही आंसर होगा अरुणाचल, असम, मणिपुर। ओके, अरुणाचल, असम, मणिपुर, आम जो है नागा आम, ये भी आप लोग जो है याद कर सकते हैं, अरुणाचल, असम, मणिपुर। ओके, हम्म, चलिए आगे देखें, एम से मणिपुर, मिजोरम नहीं। ओके, चलिए अब देखिए वो, वो क्या था, नागालैंड था और ये मणिपुर है। जो है राज्य समूह जिनसे मणिपुर की सीमा लगी हुई है, आपका ऑप्शन है मेघालय, मिजोरम, त्रिपुरा। नागालैंड, मिजोरम, मेघालय, नागालैंड, असम, मिजोरम और अंतिम है नागालैंड, मेघालय, त्रिपुरा। बताइए किस ग्रुप के साथ है, इसमें तीन तीन का है ग्रुप, किसके साथ मणिपुर की सीमा लगती है, बताइए। तो दोस्तों इसका सही आंसर होगा नागालैंड, असम, मिजोरम। ओके, चलिए अगला देखें इक्कीस नंबर कि भारत के कितने राज्य नेपाल के साथ सीमा साझा करती है, करते हैं, बताइए। तीन चार आठ पाँच, कितने राज्य नेपाल के साथ सीमा साझा करते हैं? तो दोस्तों इसका आंसर होगा पाँच। कितना होगा? पाँच। कौन कौन? उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड, बिहार, पश्चिम बंगाल और सिक्किम। उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड, बिहार है ना, और सिक्किम और पश्चिम बंगाल, पाँच राज्य। चलिए अगला देखें ट्वेंटी टू, निम्नलिखित में से कौन सा राज्य नेपाल के साथ अपनी सीमा साझा नहीं करता है? तो अभी बताए हैं आपको, जो जस्ट बताइए। उत्तर प्रदेश, पश्चिम बंगाल, बिहार, असम किसके साथ साझा नहीं करता है? असम है ना, ये तो तीन है ही, उसके बाद उत्तराखंड भी है और सिक्किम भी है ना, पाँच राज्य असम के साथ नहीं करता है। चलिए अगला देखें, ये तेईस नंबर कि भारत ने किस देश के साथ अपनी सीमा मानचित्रों की अदला बदली की थी? आपका ऑप्शन है चीन, श्रीलंका, पाकिस्तान, बांग्लादेश। तो दोस्तों इसका सही आंसर होगा डी, बांग्लादेश। इसके साथ आपका जो है 2015 में जो आया था न्यूज, सुने होंगे कि भारत अपना ज़मीन और, और जो है बांग्लादेश अदला बदली किया था। ओके, हाँ, मतलब जो भारत में स्थित मतलब जो अधिक क्षेत्र था वो बांग्लादेश के जो हवाले कर दिया था और उसका भारत अपने हवाले किया था। ओके, अदला बदली किया था। ये जो है न्यूज 2015 का न्यूज है। ओके, हाँ, चलिए आगे देखें, और ये जो है उस टाइम का current affairs भी था क्वेश्चन। ओके, और स्टैटिक भी हो चुका है। चलिए चौबीस नंबर क्या है कि बांग्लादेश अपनी सीमा को किस भारतीय राज्य से साझा नहीं करता है? तो दोस्तों आपका ऑप्शन है असम, ये त्रिपुरा, झारखंड, मेघालय। तो दोस्तों इसका सही आंसर होगा झारखंड। झारखंड के साथ बांग्लादेश की सीमा नहीं लगती है। ओके, चलिए अगला देखें, अगला क्या है, निम्नलिखित में से कौन सा राज्य बांग्लादेश के साथ अपनी सीमा साझा नहीं करता है? तो दोस्तों आपका ऑप्शन है त्रिपुरा, मणिपुर, असम, मेघालय। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन बी, जो है मणिपुर के साथ सीमा साझा नहीं करता है। ओके हाँ, तो बांग्लादेश आपका करता है असम, त्रिपुरा, मिजोरम, मेघालय और पश्चिम बंगाल के साथ। ओके हाँ, किसके साथ? असम, त्रिपुरा, मिजोरम, मेघालय और पश्चिम बंगाल के साथ। टोटल पांच जो है राज्यों से सीमा साझा करता है। कौन? बांग्लादेश। ओके हाँ, चलिए अगला देखें। भारत और भूटान के बीच सीमा जो है डैश भारतीय राज्यों से लगती है, मतलब भारत और भूटान, भूटान के साथ कितना जो है राज्य लगता है? आपका ऑप्शन है चार, दो, तीन, पाँच। तो दोस्तों इसका सही आंसर होगा ऑप्शन ए चार। ओके, चार के साथ लगता है। किस किस के साथ? असम, अरुणाचल प्रदेश, पश्चिम बंगाल और सिक्किम। किस किस के साथ भूटान की सीमा लगती है? असम, अरुणाचल प्रदेश, पश्चिम बंगाल और सिक्किम। ओके, चार राज्यों के साथ। चलिए अगला देखें। और आपको एक दिन जो है मैप से भी अच्छा से समझा देंगे तो ये सब जो जल्दी याद होगा। ओके, तो आप लोग जो है कंटिन्यू बने रहें और आप कंटिन्यू जो है तैयारी करते रहें तो मतलब अपने आप एक जो है मतलब अच्छा सा तैयारी हो जाएगा। ओके, चलिए सत्ताईस क्या है, निम्नलिखित में से कौन सा जोड़ा सही नहीं है? आपका ऑप्शन है ये देहरादून उत्तर प्रदेश, शिमला हिमाचल प्रदेश जो है मतलब दार्जिलिंग पश्चिम बंगाल, पंचमढ़ी मध्य प्रदेश। कौन सा जोड़ा सही नहीं है बताइए, कौन सा सही होगा? इसका आंसर होगा जोड़ा सही नहीं है। तो दोस्तों ऑप्शन ए, ये देहरादून जो है उत्तर प्रदेश में नहीं है, कहाँ है? उत्तराखंड में। ओके, और सब मैच करता है इस, इस जो है राज्य में ये सब है। ओके हाँ, अब ये नहीं कि जो है राजधानी होना चाहिए, राजधानी नहीं है, लेकिन ये सब, ये सब जो है राज्य में ये है, लेकिन जो है देहरादून उत्तर प्रदेश में नहीं है। ओके, चलिए अगला देखें अट्ठाईस, ये निम्नलिखित में, में से सही जोड़ा कौन सा है? आपका ऑप्शन है असम, ईटानगर, ईटा, ईटानगर, अरुणाचल प्रदेश, गुवाहाटी, त्रिपुरा, अगरतला, नागालैंड, शिलोंग। कौन सा जोड़ा सही है? तो दोस्तों आप लोग बताइए। तो दोस्तों इसका ये सही जोड़ा है ये त्रिपुरा अगर अगरतला सही है। ओके, ईंट, ईंट जो है मतलब ईटानगर असम में नहीं है, राजस्थान में है। ये गुवाहाटी कहाँ है? अरुणाचल प्रदेश में नहीं है, असम में है। ओके हाँ, और ये शिलोंग तो ये आप मेघालय में है ना, लेकिन ये आपका जो है कहाँ दिया है? नागालैंड दिया, गलत है ना, लेकिन ये त्रिपुरा अगरतला सही है, राजधानी भी है, है ना। अट्ठाईस हो गया। उनतीस नंबर, उनतीस क्या है? जो है राज्य और उसकी राजधानी का सही जोड़ा बताइए। भारतीय स्टेट का जो है राज्य और जो राजधानी है बताइए। नागालैंड, शिलोंग सही है या नहीं बताइए। झारखंड, रांची, उत्तराखंड, नैनीताल, छत्तीसगढ़, बिलासपुर, कौन सा सही जोड़ा है या नहीं है, बताइए। तो दोस्तों इसका सही जोड़ा कौन सा है? झारखंड जो है रांची, और सब सही जोड़ा नहीं है। ओके, हाँ चलिए अगला देखें। भारतीय स्टेट का तो राजधानी सभी को याद नहीं होगा, है ना। चलिए ये तीस नंबर क्या है? केंद्र शासित प्रदेश जो है दादर नागर हवेली तथा दमन और द्वीप की राजधानी निम्नलिखित में से कौन सी है? और जो है दोस्तों आप लोगों को बता दें, और पहले भी एक वीडियो में जो है current affairs वाला वीडियो में बताएँ कि दादर जो है नागर हवेली और जो है दमन द्वीप अब एक केंद्र शासित प्रदेश हो गया है। ओके, हाँ, कब से? 26 जनवरी 2020 से। ओके, हाँ तो बताइए जो दादर नागर हवेली और दमन द्वीप की राजधानी कौन सी? आपका ऑप्शन है सिलवासा, पोर्ट ब्लेयर, दमन और कवरत्ती। कवारत्ती भी लिखता है। चलिए तो दोस्तों इसका सही आंसर होगा ऑप्शन सी, जो दमन अब जो राजधानी हो गया। ओके, हाँ दोनों ये जो है केंद्र शासित प्रदेश अब हो गया है एक, तो उसका जो है राजधानी दमन। चलिए इकतीस नंबर क्या है? निम्नलिखित में से किस शहर को भारत का शून्य मील केंद्र के नाम से भी जाना जाता है? तो दोस्तों आपका ऑप्शन है जबलपुर, इलाहाबाद, नागपुर, दिल्ली। तो दोस्तों बताइए इसका सही आंसर क्या होगा? किसे शून्य मील केंद्र कहा जाता है? सी जो है नागपुर, जो है नागपुर शहर को भारत के शून्य मील केंद्र, जीरो माइल सेंटर के नाम से जाना जाता है। यह कहाँ स्थित है? महाराष्ट्र। किस स्टेट में? महाराष्ट्र में, है ना। चलिए बत्तीस नंबर क्या है? निम्नलिखित में से किस राज्य की भूमि भारत के पूर्वी और पश्चिमी तटों पर है? तो दोस्तों आपका ऑप्शन है पांडिचेरी, केरल, आंध्र प्रदेश, महाराष्ट्र। तो दोस्तों इसका सही आंसर होगा ऑप्शन ए पौंडीचेरी। ओके, जो भारत के पूर्वी और पश्चिमी तटों पर स्थित है पौंडीचेरी। ओके, कहाँ पे? तमिलनाडु के पास है, है ना। चलिए अगला देखें, तैंतीस क्या है कि क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत का सबसे बड़ा राज्य कौन सा है? क्षेत्रफल से आपका ऑप्शन है महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश, राजस्थान, तमिलनाडु। तो दोस्तों इसका सही आंसर होगा ऑप्शन सी, जो है राजस्थान, क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा राज्य है ना। चलिए अगला देखें, चौंतीस नंबर कि भारत के किस राज्य में सबसे लंबी मुख्य भूमि तटरेखा है? सबसे लंबी तटरेखा किसका है? आपका ऑप्शन है केरल, गुजरात, उड़ीसा, महाराष्ट्र। तो सबसे लंबी मुख्य भूमि तटरेखा किसका है? एक तरह से आप कह सकते हैं समुद्री तटरेखा आएगा किसमें? समुद्री में, है ना। किसका है? गुजरात का। ओके, चलिए उसके बाद आंध्र प्रदेश का आता है ना, और जो है दक्षिण भारत का पूछेगा सबसे बड़ा तो आंध्र प्रदेश। चलिए पैंतीस नंबर क्या है? भारत के किस राज्य के पास सबसे लंबी समुद्री तट है? फिर से जो है वही क्वेश्चन को घुमा दिया है। आपका ऑप्शन है केरल, गुजरात, आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु। तो दोस्तों सही आंसर इसका भी होगा गुजरात, और आपको जो है दक्षिण भारत का पूछता तो आंध्र प्रदेश। ओके, चलिए अगला देखें, किस भारतीय राज्य की तटरेखा सबसे लंबी है? आपका ऑप्शन है आंध्र प्रदेश, महाराष्ट्र, उड़ीसा, तमिलनाडु। तो दोस्तों इसका सही आंसर होगा क्या? आंध्र प्रदेश। ओके, अब इसमें चार ही ऑप्शन है तो आपको अब इसी से छांटना होगा, है ना। किस भारतीय जो है राज्य की तटरेखा सबसे लंबी है, तो इनमें से आप बताइए किसका है? आंध्र प्रदेश का, है ना। और यदि इसमें जो है रहता एग्जैक्ट आंसर इसका होगा क्या, जो है ये गुजरात, लेकिन वो तो आपका ऑप्शन में है नहीं, तो इसलिए आंध्र प्रदेश इसका सही आंसर होगा, है ना। चलिए अगला देखें, सैंतीस नंबर क्या है दोस्तों, अंडमान द्वीप समूह और निकोबार द्वीप समूह जो निम्नलिखित में से किसके द्वारा एक दूसरे से अलग किए गए हैं? आपका ऑप्शन है ten degree channel, great channel, Bengal की खाड़ी, अंडमान सागर। तो दोस्तों इसका सही आंसर होगा टेन डिग्री के द्वारा अंडमान और जो है निकोबार अलग अलग हुआ है ना। चलिए अगला देखें, अड़तीस क्या है, पश्चिम बंगाल की सीमा कितने देशों के साथ लगती है? आपका ऑप्शन है एक दो तीन चार। तो दोस्तों बताइए किसके किसके साथ लगती है पश्चिम बंगाल की सीमा? तो दोस्तों इसका सही आंसर होगा ऑप्शन सी, तीन राज्यों के साथ, सॉरी तीन देशों के साथ। किसके साथ? बांग्लादेश, नेपाल और भूटान। ओके, हाँ, तो आपको जो है मतलब इस पे भी एक जो है वीडियो लाएंगे कि आपको हर एक स्टेट का ये मानचित्र से, ओके, हाँ, मैप से आपको बता देंगे कि ये सब, ये सब, ये सब इससे इससे लगता है तो और आसानी होगा, ओके, समझने में। चलिए उनचालीस नंबर देखें, उनचालीस क्या है कि आंध्र प्रदेश और तमिलनाडु के तटीय भूभाग को कहते हैं। आपका ऑप्शन है कोंकण, कोरोमंडल, पूर्व तट और अंतिम ऑप्शन है मलाबार तट। तो दोस्तों इसका सही आंसर होगा ऑप्शन बी, कोरोमंडल तट। आंध्र प्रदेश और तमिलनाडु के तटीय भूभाग को कोरोमंडल का तट कहते हैं और ये केरल के तट को ये जो मलाबार का तट। ओके, चलिए आगे देखें, अंतिम, अंतिम क्या है, कोंकण तट कहाँ से कहाँ तक विस्तृत है? तो आपका ऑप्शन है गोवा से कोच्चि, गोवा से द्वीप, दमन से गोवा, अंतिम ऑप्शन है गोवा से मुंबई। तो दोस्तों इसका सही आंसर होगा जो है दमन से गोवा तक फैला हुआ है कोंकण का तट। ओके, तो दोस्तों आप लोग जो है कमेंट करके बताइए कि आपको फोर्टी में कितना सही हुआ, फोर्टी में कितना का आंसर आपको आया। और यदि जो है वीडियो अच्छा लगा होगा तो जो है लाइक करें, कमेंट से भी करें, और आप जो यदि मेरे जो है मतलब चैनल के साथ बने रहना चाहते हैं तो जो है सब्सक्राइब कर लें और जो है कंटिन्यू बने रहें। आपको जो है धीरे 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 करके एक अच्छा सा जो है तैयारी हो जाएगा। ओके, और पेशेंस रखें और जो ईमानदारी से तैयारी करते रहें। ओके, तो दोस्तों चलिए मिलते हैं एक अच्छा सा वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, नमस्कार दोस्तों।